Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज के वीडियो में हम जनवरी से लेकर जुलाई तक के जितने भी इंपॉर्टेंट अवार्ड दिए गए हैं उन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे, ताकि अवार्ड से रिलेटेड एक भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में ना छूटे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक ध्यान से ज़रूर देखिएगा। और एक चीज़ मैं बार बार कहती हूँ, वीडियो को शेयर ज़रूर किया करिए। यदि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगता है तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में इसे शेयर ज़रूर किया करिए। और अभी तक यदि आप लोगों ने Online Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप लोगों को नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अवार्ड्स के लिस्ट। हमारा पहला प्रश्न है, हाल ही में मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? Most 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 important question है। तो इसे सम्मानित किया गया है जोखा अलार्थी को। किसे सम्मानित किया गया है? जोखा अलार्थी को। और यदि इनकी रचना पूछी जाए तो इनकी रचना का नाम है सेलेस्टियल बॉडीज। ये रचना भी आप याद रखिएगा। जोखा अलार्थी की रचना का नाम है सेलेस्टियल बॉडीज। और जोखा अलार्थी जो है ओमान से बिलोंग करती है। कहाँ से? ओमान से बिलोंग करती है। अच्छा, ओल्खा टोकार्जुक कौन है? तो ओल्खा टोकार्जुक को 2018 में मैन बुकर इंटरनेशनल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। कब किया गया था? 2018 में। और एना बर्न्स कौन है? तो इन्हें इनकी रचना मिल्क मैन के लिए 2018 में मैन बुकर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो आप इतना याद रखिए। और मैन बुकर पुरस्कार के बारे में मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी, इसकी स्थापना 1969 में इंग्लैंड की बुकर मैकोनॉल कंपनी द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? बुकर मैकोनॉल कंपनी, जो कि इंग्लैंड में थी। कब की गई थी? 1969 में। तो ये भी आप याद रखिएगा। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में global future for nature award 2019 किसे प्रदान किया गया? यह भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो यह प्रदान किया गया है दिव्या कर्नाड जी को। और क्यों प्रदान किया गया है? तो इन्हें समुद्री संरक्षण के लिए उनके काम के लिए यह प्रतिष्ठित अवार्ड दिया गया है। कौन सा award? Global future for nature award. हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रिट्जकर आर्किटेक्चर अवार्ड 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किया गया है अराता इसोजाकी को। यह जापानी है और यह सम्मान पाने वाले यह आठवें जापानी व्यक्ति बन गए हैं, अराता इसोजाकी। और बालकृष्ण दोषी की बात की जाए तो यह भारतीय हैं और 2018 में इन्हें यह अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है, बालकृष्ण दोषी को। और यदि हम प्रिट्जकर आर्किटेक्चर अवार्ड की बात करें तो इसे हम आर्किटेक्चर का नोबल भी कहते हैं। क्या कहते हैं? आर्किटेक्चर का नोबल कहा जाता है प्रिट्जकर पुरस्कार को। तो ये भी आप याद रखिएगा। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के किस प्रसिद्ध वैज्ञानिक को मटेरियल रिसर्च के लिए पहले शेख सऊद अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किए गए हैं प्रोफेसर सी एन आर राव। और इन्हें सम्मानित किया किसने है? इन्हें सम्मानित किया है यूएई की संस्था सेंटर फॉर एडवांस मटेरियल ने। उन्हें यह पुरस्कार मटेरियल सर्च के लिए दिया है। किन्हें दिया है? प्रोफेसर सी एन आर राव ने। तो आप ये नाम याद रखिएगा।
फिर हमारा अगला प्रश्न है, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय द्वारा किसे ग्लिट्समैन पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो सम्मानित किया गया है मलाला यूसुफजई को। नाम आप लोगों ने सुना ही होगा। और अभी ने एक, इन्होंने एक बुक का विमोचन किया है, इनकी एक बुक है we are displayed, we are displaced इनकी बुक का नाम है। मैं यहाँ पे लिख देती हूँ वी आर डिस्प्लेस्ड। जब हम बुक से रिलेटेड वीडियो बनाएंगे तो मैं वहाँ पे इसका डिस्कशन ज़रूर करूँगी। वी आर डिस्प्लेस्ड ये नाम आपसे पूछा जा सकता है। मलाला यूसुफजई की यदि हम बात करें तो 2014 में इन्हें 2014 में इन्हें नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। और उनकी उम्र उस समय कितनी थी? 17 वर्ष थी, जो कि नोबेल पुरस्कार के इतिहास में सबसे कम उम्र की नोबेल पुरस्कार विजेता मानी जाती हैं। क्या नाम है इनका? मलाला यूसुफजई। हमारा अगला प्रश्न है, एबल पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो एबल पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है करेन उहलेनबेक को। नाम आप याद रखिए, करेन उहलेनबेक को। और यह अवार्ड पाने वाली यह पहली महिला बन गई है, पहली महिला बन गई इसलिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। और इसे जो एबल पुरस्कार है इसे मैथ्स का नोबेल पुरस्कार भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? मैथ्स का नोबेल पुरस्कार। और आर्किटेक्चर का नोबेल पुरस्कार अभी मैंने बताया है, वह कहा जाता है प्रिट्जकर प्राइज को। और मैथ्स का नोबेल प्राइज कहा जाता है एबल पुरस्कार को। और यह जीत लिया है करेन उहलेनबेक ने। और यह किसके द्वारा दिया जाता है? यह दिया जाता है नॉर्वे गवर्नमेंट के द्वारा। किसके द्वारा? नॉर्वे गवर्नमेंट के द्वारा। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस खिलाड़ी को नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो यह सम्मानित किया गया है एलिस्टर कुक को। तो नाइटहुड है क्या? तो यह एक प्रकार का ऑर्डर ऑफ चिवेलरी है। इसकी स्थापना 1917 में, यह भी पूछा जा सकता है तो आप याद कर लीजिए, इसकी स्थापना 1917 में जॉर्ज पंचम के द्वारा की गई थी। किसके द्वारा? जॉर्ज पंचम के द्वारा। फिर अगला आता है, हाल ही में किसने south golden jubilee challenger award से सम्मानित किया गया है? तो किसे सम्मानित किया गया है? चैलेंजर अवार्ड, यह सम्मानित किया गया है सुरेश प्रभु जी। इनकी घोषणा तो 2018 में ही हो गई थी। ऐसे कई अवार्ड हैं जिनको आपने 2018 में सुना होगा, लेकिन इन्हें अवार्ड 2019 में मिला है, इसलिए हम डिस्कस कर रहे हैं। ठीक है, हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय द्वारा किसे बोडले पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किए गए हैं अमर्त्य सेन। यह भारतीय है इसलिए इम्पोर्टेंट है और आपसे पूछा जा सकता है कि इन्हें क्यों दिया गया है, पूछा नहीं जाएगा लेकिन आपको जानना जरूरी है। तो इन्हें साहित्य, कला, विज्ञान के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान के लिए यह पुरस्कार दिया गया। अमर्त्य सेन के बारे में एक चीज़ और मैं बता दूं, 1998 में इन्हें नोबेल पुरस्कार भी प्रदान किए गए थे। और किस क्षेत्र में? तो इन्हें अर्थशास्त्र के क्षेत्र में 1998 में नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया जा चुका है। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में फिलिप कोटलर प्रेसिडेंशियल अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह किससे संबंधित है? यह संबंधित है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी से। इन्हें कई देशों ने अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मोदी जी, और इनका निर्वाचन क्षेत्र है वाराणसी। वाराणसी से ये सांसद हैं। और एक चीज़ मैं बता दूं, ये नीति आयोग के अध्यक्ष भी हैं। इन्हें कई देशों ने अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया है। तो एक नज़र इनकी अवार्ड सूची पे डाल लेते हैं। सियोल शांति पुरस्कार 2018 इन्हें सम्मानित किया गया था। चैंपियन ऑफ द अर्थ, इसके बारे में मैं बता दूं, सोलर अलायंस के क्षेत्र में काम करने के लिए जो फ्रांस के राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रोन और भारत के प्रधानमंत्री मोदी जी को चैंपियन ऑफ द अर्थ से सम्मानित किया गया था और इसे सम्मानित किया, इन्हें सम्मानित किया था यूएन के द्वारा। ठीक है, फिर Philip Kotler prize, UAE highest civilian honour और रशियाज हाईएस्ट सिविलियन ऑनर। तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये सारे अवार्ड हैं जिनसे मोदी जी को सम्मानित किया जा चुका है। फिर अगला आता है कर्नाट पुरस्कार 2018 से सम्मानित किसे किया गया है? तो 2018 में इसकी घोषणा हुई थी और 2019 में इन्हें सम्मानित किया गया है। इनका नाम है पीयूष गोयल जी। ठीक है, क्या नाम है? पीयूष गोयल जी। और यह कर्नाट पुरस्कार का फोर्थ संस्करण था। और पीयूष पीयूष गोयल है कौन? तो पीयूष गोयल हमारे रेलवे मंत्री हैं। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में पहला महावीर अहिंसा पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया? जहां कहीं भी पहला वर्ड जुड़ जाता है, जहां कहीं भी पहला वर्ड जुड़ जाता है तो वो अपने आप में ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है। जैसे कि आपने करेन उहलेनबेक के बारे में सुना, जिन्होंने एबल प्राइज जीता, वह पहली महिला है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। और यह अब आता है पहला महावीर अहिंसा पुरस्कार, तो यह जीत लिया है विंग कमांडर अभिनंदन ने। इनके बारे में तो हर कोई जानता है। इन्होंने जब एयर स्ट्राइक हुई थी फरवरी 2019 में, तो इन्होंने पाकिस्तानी वायुसेना के एफ सिक्सटीन विमान को मार गिराया था। किस विमान को? एफ सिक्सटीन विमान को। तो ये नाम भी आप याद रखिएगा। फिर आता है अगला हमारा प्रश्न, हाल ही में पहला फुटबॉल रत्न 2019 का पुरस्कार किसे दिया गया है? पहला फुटबॉल रत्न 2019 दिया गया है सुनील छेत्री को। किसे दिया गया है? सुनील छेत्री को। और किसके द्वारा दिया गया है? यह दिया गया है फुटबॉल दिल्ली एसोसिएशन द्वारा। किसके द्वारा? फुटबॉल दिल्ली एसोसिएशन द्वारा। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत रत्न पुरस्कार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में भारत रत्न पुरस्कार 2019 से सम्मानित किए गए हैं प्रणब मुखर्जी, नानाजी देशमुख और भूपेन हजारिका।
मैं कुछ कुछ चीज़ें इन तीनों के बारे में बता देती हूँ। जैसे कि प्रणब मुखर्जी, वो तो भारत के तेरहवें नंबर के राष्ट्रपति थे और अभी रामनाथ कोविंद जी हैं जो कि चौदहवें नंबर के, चौदहवें क्रम के राष्ट्रपति हैं। और नानाजी देशमुख कौन है? यह भारतीय समाज सेवी और भारतीय जनसंघ के नेता थे। और भूपेन हजारिका कौन है? तो यह भारत के पूर्वोत्तर राज्य असम से एक बहुमुखी प्रतिभा के गीतकार, संगीतकार और गायक थे। तो ये तीनों क्या हैं आपको ये भी एक लाइन में पता होना चाहिए। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में पद्म विभूषण अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए, पद्म विभूषण अवार्ड से तो कई लोगों को सम्मानित किया गया है, लेकिन जो मेन नाम है वो आपको याद होना चाहिए, वह है तीजन बाई। तीजन बाई को सम्मानित किया गया। यह नाम इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यह छत्तीसगढ़ के पंडवानी गीत नाट्य की पहली महिला कलाकार है। तीजन बाई, कई बार आप लोगों ने नाम सुना होगा, इन्हें सम्मानित किया गया है पद्म विभूषण से। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में पद्म भूषण से किसे सम्मानित किया गया है? अभी आपने पढ़ा पद्म विभूषण, अब आपके लिए प्रश्न है पद्म भूषण। तो पद्म भूषण से बहुत लोगों को सम्मानित किया गया है, कई नामी लोगों को सम्मानित किया गया है, तो आपको सभी के नाम पता होने चाहिए। गौतम गंभीर, प्रभु देवा, आपको पता है कोरियोग्राफर हैं, कादर खान, इन्हें मरणोपरांत दिया गया है, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। सुनील छेत्री, और कई भी नाम है जैसे कि बजरंग पुनिया हो गए, ठीक है, सुनील छेत्री का नाम तो मैंने बताया, बजरंग पुनिया हो गए, मनोज बाजपेयी जो कि एक्टर हैं, तो इन सभी को पद्म भूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। ये सभी नाम आप याद रखिएगा। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में नाइन्टी वंथ ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता है ग्रीन बुक ने। अच्छा, आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि ऑस्कर अवार्ड 2019 में यह कौन सा संस्करण था, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। तो यह था नाइन्टी वंथ संस्करण था ऑस्कर अवार्ड का, ठीक है। और यह बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? यह जीता है ग्रीन बुक ने। हमारा अगला प्रश्न है, नाइन्टी वंथ ऑस्कर अवार्ड में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? तो भारत की फिल्म है पीरियड एंड ऑफ सेंटेंस, तो इन्होंने जीत लिया है बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म का अवार्ड। एक चीज़ मैं आपको बताना भूल गई, जो इक्यानवा ऑस्कर अवार्ड है इसमें भारत की तरफ से कौन सी मूवी नामित थी, मतलब नॉमिनेट कौन सी मूवी की गई थी? तो भारत की तरफ से एक असम मूवी है village rock star, village rock star को वहाँ पे नॉमिनेट किया गया था बेस्ट फिल्म के लिए, लेकिन जीता किसने? ग्रीन बुक ने। ये भी आपको मालूम होना चाहिए। फिर ऑस्कर अवार्ड से रिलेटेड ये फैक्ट हैं, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैंने क्या बताया, बेस्ट फिल्म ग्रीन बुक, और आपको बेस्ट एक्टर और बेस्ट एक्ट्रेस भी पता होनी चाहिए। तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला? रामी मलेक को। और बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला? तो यह मिला Olivia Colman. Best actor Rami Malek, best actress Olivia Colman. तो ये भी आपको याद रखना है। फिर अगला हमारा फिल्म से ही रिलेटेड है कुछ क्वेश्चंस। चौसठवां फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? तो बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसने जीता है? यह जीता है राजी ने।
फिर हमारा अगला प्रश्न है, चौसठवें फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसने जीता है? तो यह जीता है रणबीर कपूर ने। और अपनी किस फिल्म के लिए जीता है? इन्होंने जीता है संजू मूवी के लिए। हमारा अगला प्रश्न है, चौसठवें फिल्म फेयर अवार्ड में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसने जीता है? तो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जीता है आलिया भट्ट ने। और इन्होंने किस फिल्म के लिए जीता है? इन्होंने अपनी मूवी राजी के लिए जीता है। तो आप लोगों को ये भी याद रखना है। फिर अगला आता है, आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। किसी भी अवार्ड से आपको एडिशन पूछा जाएगा फिल्म का, तो सिक्सटी फोर्थ एडिशन था अवार्ड का, आपको पता ही मैंने बताया। बेस्ट फिल्म मैंने बताई Raazi, best actor Ranbir Kapoor, best actress Alia Bhatt. ये चार चीज़ें आपको तो पता ही होनी चाहिए, कौन से नंबर का था, बेस्ट एक्टर, बेस्ट एक्ट्रेस और बेस्ट फिल्म। बस फिल्म से रिलेटेड यदि कोई अवार्ड पूछा जाएगा तो इससे बाहर नहीं पूछा जाएगा। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में छिहत्तरवें ग्लोबल छिहत्तरवें गोल्डन ग्लोब अवार्ड में बेस्ट फिल्म ड्रामा का अवार्ड किसने जीता है? तो किसने जीता है अवार्ड? यह अवार्ड जीता है बोहेमियन रैप्सोडी ने। किसने जीता है? बोहेमियन रैप्सोडी ने। ये नाम याद रखिएगा आप। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में सिक्सटी वंथ में ग्रैमी में, सॉरी एडिशन का नाम है सिक्सटी वन, यानी कि इकसठवें ग्रैमी अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ रैप एल्बम का अवार्ड किसने जीता है? तो सर्वश्रेष्ठ रैप एल्बम का अवार्ड जीता है कार्डी बी ने। इनके एल्बम का नाम पूछा जा सकता है, आपसे एल्बम का नाम नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ विनर का नाम पूछा जाएगा। इनके एल्बम का नाम मैं बता देती हूँ, इनके एल्बम का नाम है इन्वेजन ऑफ प्राइवेसी। क्या नाम है? Invasion of privacy. और यदि हम ग्रैमी अवार्ड की बात करें तो यह संगीत के क्षेत्र का सर्वश्रेष्ठ अवार्ड है, ग्रैमी अवार्ड। आपने हनी सिंह का वाला गाना सुना ही होगा, ग्रैमी वाला, तो आप लोग को याद रखना है ग्रैमी अवार्ड। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस कंपनी को प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है? तो किस कंपनी को किया गया है? यह किया गया है ए के ओ जनरल इंश्योरेंस को। और किया क्यों है? क्योंकि इसने माइक्रो इंश्योरेंस प्रोडक्ट लॉन्च किया था और उसका नाम क्या था? उसका नाम था ओला राइट। ये नाम आपको याद रखना है। इसके पीछे की स्टोरी क्या है मैं बताती हूँ आपको। तो जो ओला में हम सवारी करते हैं तो कुछ सामान चोरी हो जाता है या लॉस हो जाता है, तो इसने एक तरह की इंश्योरेंस स्कीम चलाई थी और इस इंश्योरेंस स्कीम का क्या नाम था? माइक्रो इंश्योरेंस स्कीम, ठीक है, ओला राइड। तो ये भी आपको याद रखना है। यह सम्मानित किए गए हैं ए के ओ जनरल इंश्योरेंस। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे उत्कृष्ट महिला पत्रकार चमेली देवी जैन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित की गई हैं प्रियंका दुबे। यह बीबीसी न्यूज़ की है, प्रियंका दुबे को सम्मानित किया गया है। अच्छा, आप लोगों ने पिछले साल स्वाति चतुर्वेदी का नाम सुना ही होगा। इन्हें पिछले साल प्रेस फ्रीडम अवार्ड से सम्मानित किया गया था। नाम क्या है? स्वाति चतुर्वेदी। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किसे इंटरप्रेन्योर अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है? तो इंटरप्रेन्योर अवार्ड 2019 से सम्मानित किए गए हैं सिद्धार्थ लाल, ठीक है। और सिद्धार्थ लाल के बारे में मैं एक चीज़ बता दूं, इनका जो ये आय आयसर मोटर के एमडी और सीईओ हैं, क्या नाम है? सिद्धार्थ लाल। और यह घोषणा तो 2018 में हुई थी, लेकिन 2019 में इन्हें यह अवार्ड मिल गया है, इंटरप्रेन्योर ऑफ द ईयर. फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में 28वें व्यास सम्मान 2018 किसे सम्मानित किया गया है? तो 28वें व्यास सम्मान 2018 से सम्मानित किए गए हैं लीलाधर जगूड़ी, ठीक है। लीलाधर जगूड़ी, ये नाम आपको याद रखना है। और इनकी रचना का नाम भी पूछा जा सकता है, तो इनकी रचना का नाम है जितने लोग उतने प्रेम। क्या नाम है? जितने लोग उतने प्रेम। तो आपको रचना भी याद रखनी है। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में गांधी शांति पुरस्कार 2018 से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए 2018 मैंने क्यों कहा, क्योंकि अभी जो अवार्ड का नॉमिनेशन नॉमिनेशन मतलब घोषणा की गई है, तो इसमें विनर तो रही याहोई सासोकावा, याहोई सासोकावा का नाम इसमें शामिल किया गया है। तो एक चीज़ मैं बता दूं, अभी तो 2018 में दिया गया, लेकिन इसके पहले जब दिया गया था तो 2014 में दिया गया था। 2014 के बाद इसकी कोई घोषणा नहीं हुई थी। और 2014 में भी किसे दिया गया था? यह दिया गया था इसरो को, ठीक है। और अभी ही कुछ समय पहले ही 2015, 16, 17, 18 चारों साल के लिए जो गांधी शांति पुरस्कार है उनके नामों की घोषणा की गई है। तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। 15 के लिए कन्याकुमारी का विवेकानंद केंद्र, 2016 के लिए अक्षय पात्र फाउंडेशन, 2017 के लिए इकई अभियान ट्रस्ट। और अभी मैंने क्या बताया है नाम? अभी मैंने बताया है याहोई सासाकावा। तो याहोई सासाकावा को मिला है कुष्ठ उन्मूलन के लिए गांधी शांति पुरस्कार, तो आप ये याद रखिएगा। फिर हमारा अगला प्रश्न है missile system award 2019, most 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 important question है। मिसाइल सिस्टम अवार्ड 2019 से किसे सम्मानित किए गए हैं? तो यह सम्मानित किए गए हैं जी सतीश रेड्डी, ये डीआरडीओ के प्रमुख हैं। और इन्हें सम्मानित किसके द्वारा किया गया है? तो इन्हें सम्मानित किया गया है American Institute of Aeronautics and Astronautics के द्वारा। किसके द्वारा? American Institute of Aeronautics and Astronautics. तो नाम आप याद रखिएगा। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य ने स्वच्छ भारत यात्रा पुरस्कार जीता है? तो यह जीत लिया है तमिलनाडु ने, ठीक है। तमिलनाडु के बारे में अभी दो चार दिन पहले का ही करंट अफेयर है कि तमिलनाडु में दो नए जिले बनने जा रहे हैं। क्या बनने जा रहे हैं? दो नए जिले बनने जा रहे हैं। आप लोगों ने यदि करंट अफेयर के वीडियो आप डेली देख रहे हैं Online Study Point को तो आपको पता होगा। तो अभी तक तो थर्टी थ्री जिले थे, लेकिन इन दो जिलों के बनने के बाद अब वहाँ जिलों की संख्या थर्टी फाइव हो जाएगी, तो ये भी आप याद रखिएगा। और तमिलनाडु का राष्ट्रीय सॉरी नृत्य पूछा जाता है, लोक नृत्य, तो तमिलनाडु का लोक नृत्य है भरतनाट्यम, तो ये भी आप याद रखिएगा, यह भी पूछा जाता है।
फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में बाफ्टा अवार्ड 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो बाफ्टा अवार्ड 2019 से सम्मानित की गई है रोमा फ़िल्म। कौन सी फ़िल्म? रोमा। बाफ्टा का मैं यहाँ पे फुल फॉर्म बता देती हूँ। बाफ्टा का फुल फॉर्म होता है British Academy Film and Television Award. क्या होता है? British Academy Film and Television Award, BAFTA. ठीक है, तो ये पूछा जा सकता है कि बाफ्टा का कौन सा एडिशन था, तो यह सेवेंटी टू एडिशन था बाफ्टा का। और इसका वेन्यू कहाँ रहा, तो इसका वेन्यू रहा लंदन में। यह पुरस्कार लंदन में दिया गया। लंदन वेन्यू आपको नहीं याद रखना, सिर्फ आपको याद रखना है कि किस फिल्म को अवार्ड दिया गया, तो वह फिल्म है रोमा। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 में सबसे स्वच्छ शहर किसे घोषित किया गया है? तो सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है इंदौर को। अच्छा, भोपाल से भी एक क्वेश्चन है, तो भोपाल को सबसे स्वच्छ राजधानी घोषित किया गया है, जबकि इंदौर को सबसे स्वच्छ शहर घोषित किया गया है। तो ये भी आप याद रखिएगा। हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में क्रोएशिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में क्रोएशिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किए गए हैं रामनाथ कोविंद जी। यह भारत के चौदहवें नंबर के राष्ट्रपति हैं, ये भी आपको याद रखना है। और इन्हें क्रोएशिया के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया गया है, तो उस सम्मान का नाम मैं आपको बता देती हूँ। उस सम्मान का नाम है the Grand Order of the King of Tomislav. क्या नाम है? The Grand Order of the King of Tomislav. तो ये नाम भी आपको याद रखना। अब हमारा अगला प्रश्न है, नेपाल की नर्तकी ने गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में नाम कायम किया, उनका नाम क्या है? नाम सबसे इम्पोर्टेंट है, तो इनका नाम है वंदना। मैं आपको बता दूं, इन्होंने लगातार 126 घंटे डांस करके यह रिकॉर्ड अपने नाम किया है। इनका नाम है वंदना, नाम ज़रूर याद रखिएगा आप। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम अवार्ड 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो अभी हाल ही में वालोन और क्यो सो ओ ओ को वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम अवार्ड 2019 से सम्मानित किया गया है। अच्छा, अभी हाल ही में वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स भी जारी किया गया था। इसमें भारत की रैंकिंग क्या थी? इसमें भारत की रैंकिंग थी 140 रैंक। तो इसमें भारत की रैंकिंग भी आपको याद रखनी है, वर्ल्ड फ्रीडम प्रेस अवार्ड। ठीक है, फिर अगला है, हाल ही में सरस्वती सम्मान 2018 से किसे सम्मानित किया गया? नाम 2018 में अनाउंस हुआ था और अवार्ड अभी प्रदान किया गया है, तो यह प्रदान किया गया है के शिवा रेड्डी को, और इन्हें 28वां सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया है, ये भी आप याद रखिएगा। और शीतांशु हरिश्चंद्र को सत्ताईसवां हरिश्चंद्र सॉरी सत्ताईसवां सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया था। और यदि हम सरस्वती सम्मान की बात करें तो यह के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। किसके द्वारा दिया जाता है? के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा।
और यदि पहले सरस्वती सम्मान की बात करें तो पहला सरस्वती सम्मान दिया गया था 1991 में, और किसे दिया गया था ये भी आप याद रखिए, यह दिया गया था हरिवंश राय बच्चन को। हरिवंश राय बच्चन को सरस्वती सम्मान, पहला सरस्वती सम्मान दिया गया था। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में global excellence award, most important question है, यह अभी प्रदान किया गया है। हाल ही में ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड किसे दिया गया है? यह दिया गया है अजीज प्रेमजी और अजय बंगा को। अजीज प्रेमजी कौन है? यह विप्रो के सीईओ हैं और अजय बंगा जी जो हैं वह मास्टर कार्ड के सीईओ हैं। और इन्हें दिया क्यों गया है? इन्हें भारत अमेरिका के बीच में आर्थिक संबंधों को मजबूत करने के लिए यह अवार्ड दिया गया है, ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड 2019। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में अशोक चक्र पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? यह सम्मान सम्मानित किए गए हैं मरणोपरांत, याद रखिएगा मरणोपरांत लॉस नायक नज़ीर अहमद वानी। क्या नाम है? लॉन्स नायक नज़ीर अहमद वानी, इन्हें सम्मानित किया गया है। और अशोक चक्र की शुरुआत कब हुई थी? तो अशोक चक्र की शुरुआत हुई थी 1952 में, तो ये भी आप याद रखिएगा। अब हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार पुरस्कार 2019 से सम्मानित किए गए हैं अब्दुल अजीज मोहम्मद। ये कौन है? ये सूडान के शरणार्थी। इनके बारे में ज़्यादा डिटेलिंग नहीं जानी है, केवल नाम याद रखना है। इनका नाम है अब्दुल अजीज मोहम्मद। आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है कि मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, कई बार पूछा जाता है, तो आपको कमेंट बॉक्स में ये बताना है मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, पोस्ट करिएगा आप। फिर हमारा अगला प्रश्न है, हाल ही में फेमिना मिस इंडिया का खिताब किसने जीता? फेमिना मिस इंडिया 2019 का खिताब तो यह जीता है सुमन राव ने। और सुमन राव कहाँ से बिलोंग करती है? सुमन राव बिलोंग करती है राजस्थान से। और संजना विज कौन है? यह उपविजेता थी और यह बिलोंग करती है तेलंगाना से। और शिवानी जाधव कौन है? यह छत्तीसगढ़ से हैं और इन्हें मिस ग्रैंड इंडिया अवार्ड मिला। कौन सा अवार्ड? Miss grand India. अच्छा, फेमिना मिस इंडिया की बात आई है तो इसकी शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत हुई थी 1952 में। अच्छा, मिस वर्ल्ड का भी नाम आता है। मिस वर्ल्ड कौन रही थी? मानुषी छिल्लर। मिस वर्ल्ड की शुरुआत कब हुई थी? तो मिस वर्ल्ड की शुरुआत हुई थी 1951 से। 1951 मिस वर्ल्ड और ये मिस इंडिया, तो ये भी आप याद रखिएगा। और दोस्तों आप लोगों ने एक चीज़ नोटिस किया होगा, मैंने स्पोर्ट्स के यहाँ पे एक भी क्वेश्चन ऐड नहीं किए। उसका रीज़न सिर्फ ये है कि मैंने एनालाइज किया 2019 में आईपीएल भी हुआ, वर्ल्ड कप भी हुआ और टूर्नामेंट भी हुए, टेनिस टूर्नामेंट भी हुए हैं, ऑस्ट्रेलियन ओपन, विम्बलडन ओपन और फिर फ्रेंच ओपन और बहुत सारे स्पोर्ट्स से रिलेटेड अवार्ड दिए गए हैं।
तो मैंने उसके लिए अलग से ही वीडियो बनाया है जिसको मैं आने वाले एक दो दिन में पोस्ट कर दूंगी। तो स्पोर्ट्स से आप लोग देखे होंगे कि जो ये मैंने आप लोगों को फोर्टी क्वेश्चंस बताए हैं, ये आप लोगों के करंट अफेयर में पूछे जाते हैं कि ये अवार्ड किसे दिया गया। लेकिन स्पोर्ट्स का तो एक अलग से सब्जेक्ट ही होता है, स्पोर्ट्स के बारे में आपको अलग से पढ़ना पड़ता है। तो उस वीडियो में स्पोर्ट्स से रिलेटेड जितने अवार्ड हैं, जितने टूर्नामेंट हैं, मैं जिस खिलाड़ी को जो अवार्ड दिया गया है मैं सब कुछ उसमें कवर कर दूंगी, तो आप लोगों को परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। पसंद आया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और Online Study Point को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.